जोहार हिंद, जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे मेरे ख्याल से अच्छे होंगे और अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। दोस्तों आज मैं फिर से आप लोग के लिए झारखंड जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। और दोस्तों ये आप लोग आगामी आने वाले झारखंड क्षेत्र कार्यकर्ता हो गया, आप लोग उत्पाद पुलिस हो गया, और जैसे सी जेल हो गया, और झारखंड के तमाम जितने भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन आने वाले एग्जाम में होंगी और जिसमें झारखंड जीके पूछा जाएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। आप लोग वहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेगा और इसी प्रकार का झारखंड जीके क्वेश्चन बनता है, तो आप लोग ये प्रीवियस ईयर बेस्ड है, ठीक है। 2000 से लेकर 2024 के बीच में जितने भी जे सी जे पी एस सी द्वारा एग्जाम हुआ है उनमें से ही क्वेश्चन ये सबको उठा के लाए हैं, ठीक है। तो आप लोग देखना ना भूलिएगा। और रोज़ आप लोग रात के आठ बजे क्लासेस होती है, जैसा कि आज भी हो रहा है और रोज़ आप लोग का होगा, ठीक है। तो रोज़ आप लोग झारखंड जीके के लिए आठ बजे आप लोग रात में ज्वाइन होइए, ठीक है, और अपने तैयारी को मजबूत कीजिए, क्योंकि अभी आप लोग को चुनाव समाप्त होने वाला है, ठीक है। उसके बाद एग्जाम में ही आप लोगों को आना है, ठीक है, इसलिए आप लोग पहले से तैयारी करना है, नहीं तो पता चलेगा दे दिया है एग्जाम डेट दे दिया, उसके बाद आप कुछ पढ़े ही नहीं है, आप कहाँ से सिलेक्शन ले पाइएगा। और जो पहले से पढ़ रहा है तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। इसीलिए आप लोग को सचेत कर रहे हैं, अभी से आप लोग तैयारी में लग जाइए, थोड़ा ही थोड़ा ही, लेकिन अभी से ही कंटिन्यू लगे रहिए, क्योंकि सरकारी नौकरी आप लोग बता देना चाह रहे हैं एक दिन में नहीं मिलता। आप लोग को बहुत ही बारीकी से पढ़ना ही होगा, तब जाके स्ट्रगल करना ही होगा, मेहनत करना ही होगा, तब होगा, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग रोज़ पढ़ते रहिए, ठीक है। और हम लोग आज की क्लासेस को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। और हम लोग आज क्लास नंबर थ्री कह सकते हैं, सेट नंबर थ्री कह सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज की क्लास को प्रारंभ करते हैं। तो आज की पहला नंबर क्वेश्चन है, छोटानागपुर पठार की चट्टानें कैसी है? बेसाल्ट, क्रिस्टलीय एवं कायांतरित, परतदार, इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग जो फर्स्ट का राइट आंसर हो जाएगा, ये हम लोग का हो जाएगा क्रिस्टलीय एवं कायांतरित, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और आप लोग इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि जितने भी तमाम तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो जा सके और सभी लोग जान सके, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है सेकेंड नंबर में, छोटा नागपुर पठार का पठार किसका भाग है? प्रायद्वीपीय पठार का, हिमालय पठार का, गंगा का तराई क्या है, गंगा की तराई आ, क्या बोल रहे हैं, गंगा के मैदान का, इनमें से कोई नहीं। तो सेकेंड का जो आंसर हो जाएगा आपका प्रायद्वीपीय पठार हो जाएगा, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपका दिया हुआ है क्या, थर्ड नंबर में, झारखंड की सबसे न्यूनतम भौतिक संरचना किसकी है? राजमहल ट्रैप की, दामोदर घाटी की, पाट प्रदेश की या फिर सोन घाटी की? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आप लोग का आ, टू आ, मतलब थ्री का बताइए। तो इसका राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा ए नंबर, यानी कि राजमहल ट्रैप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, देखिए चार नंबर में आपका दिया हुआ राजमहल ट्रैप का सृजन कब हुआ था? जुरेसिक काल में, प्लायोसिन युग में, माइजीव युग में, इयोसिन युग में। तो हम लोग के जो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का बिल्कुल ए नंबर हो जाएगा, यानी कि जुरेसिक काल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की हम लोग बढ़ते हैं। देखिए फाइव नंबर में क्या है, हाँ फाइव नंबर में आपका दिया हुआ है और झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में किस प्रकार के शैल समूह पाए जाते हैं? बेसाल्ट शैल समूह, कुड़पा शैल समूह या फिर आर्कियन शैल समूह या फिर धारवाड़ शैल समूह। तो हम लोग का फाइव का बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर ऑप्शन, यानी कि आर्कियन शैल समूह, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हम लोग का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए सिक्स नंबर में आपका दिया हुआ है छोटा नागपुर पठार की रचना कब हुई थी, मतलब किससे हुई थी? आग्नेय चट्टान से, परदार चट्टान से, परिवर्तित चट्टान से या फिर लावा चट्टान से। तो इसका सिक्स का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि आग्नेय चट्टान से, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए सेवन नंबर में आपका दिया हुआ है छोटा नागपुर के वर्तमान धरातल का निर्माण किससे हुआ था? ग्रेनाइट एवं नीस से या फिर क्वार्ट्ज से या फिर शीश से या फिर बेसाल्ट से। तो सेवन का जो हम लोग राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि ग्रेनाइट एवं नीस से हुआ था, ठीक है। इसलिए ए नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट है एट नंबर में दामोदर घाटी परियोजना किस किस राज्यों की संयुक्त परियोजना है? बिहार, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल झारखंड, झारखंड छत्तीसगढ़, झारखंड छत्तीसगढ़ पश्चिम बंगाल। तो हम लोग का जो एट का बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल और झारखंड का ये संयुक्त परियोजना है, प्रोजेक्ट है, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा, कल आप लोग हम बताएं थे कि दामोदर घाटी आ, जो परियोजना है उसका मतलब स्थापना कब हुआ था, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइए, हम कल ही बताए हैं, ठीक है। और जो हम आप लोग बोलते हैं कि इसका जवाब दीजिए तो उसका आप लोग ढूंढ के दीजिए, लेकिन दीजिए, तब तो आप लोग में एनर्जी आएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए नाइन नंबर में आपका दिया हुआ है क्या, सोनरेखा परियोजना कितने राज्यों की परियोजना है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सोनरेखा परियोजना कितने राज्यों की परियोजना है? दो राज्य की, तीन राज्य की, चार राज्य की या फिर पांच राज्य की। तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि ये तीन राज्य की परियोजना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, देखिए दस नंबर में है, झारखंड में काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? राजमहल ट्रेप में, गिरिडीह में, हजारीबाग में, छोटा नागपुर पाट क्षेत्र में। तो ये आप लोग बता देना चाह रहे हैं, ये आप लोग राजमहल ट्रेप में काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा गिरिडीह में कौन सा मिट्टी पाई जाती है, हजारीबाग में कौन सा मिट्टी पाई जाती है और छोटा नागपुर पाट प्रदेश में कौन सा मिट्टी पाई जाती है। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट है ग्यारह नंबर में। ग्यारह नंबर में आपका क्या दिया हुआ है, झारखंड का न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यानी कि सबसे आ, कम अनुसूचित जाति यानी कि एससी कहाँ पे झारखंड में पाए जाते हैं प्रतिशत के मामले में? पलामू, गिरिडीह या फिर पाकुड़ या फिर लोहरदगा। तो हम लोग को जो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन, यानी कि पाकुड़ में सबसे कम अनुसूचित जाति पाया जाता है, यानी कि एससी कम पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं बारह नंबर में। बारह नंबर में देखिए आपका क्या दिया हुआ है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी को कौन से सम्मान से सम्मानित किया गया था? पद्म भूषण से, पद्मश्री से, भारत रत्न से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग बारह का बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा, पद्मश्री से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है तेरह नंबर में देखिए आपका क्या दिया हुआ है, आदर्श युवा विधायक पुरस्कार 2024 का पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया है? अर्जुन मुंडा जी को, क्रिनाल सारंगी को, पूर्णिमा नीरज सिंह को, विकास सिंह मुंडा को। तो हम लोग को जिसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्णिमा नीरज सिंह, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है चौदहवा नंबर में, नवा आइस्फा सिने अवार्ड के लिए सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया था? फुलमुन्नी का, बुरु कोचा कुड़ी को, मिलोन माला, इनमें से कोई नहीं। तो चौदह का इसका और बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि फुलमुनी को, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा हम लोग का, ठीक है। देखिए फिफ्टीन नंबर में है, दक्षिण कोयल नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? दुधवा पहाड़ी, त्रिकुट पहाड़ी, छोटा नागपुर पहाड़ी, पठार, राजमहल पहाड़। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बताइए। पंद्रह का राइट आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा वो आप लोग को कमेंट करके सभी लोगों को बताना है, ठीक है। तो आप लोग सभी कोई कमेंट कीजिए और बताइए कि दक्षिण कोयल नदी का उद्गम स्थान कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर पठार, ए सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए सिक्सटीन में यानी कि सोलह नंबर में देखिए आपका दिया हुआ है, शंख नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? छोटा नागपुर का पठार, चैनपुर प्रखंड, दुधवा पहाड़ी, राजमहल का पहाड़। तो बताइए सल्लो का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा।
सल्लो का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा वो आप लोग को कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुमला जिला, ठीक है, चैनपुर प्रखंड। चलिए नेक्स्ट है सत्रह नंबर में आपका दिया हुआ है अजय नदी का उद्गम स्थल कौन सा? मुंगेर बिहार, त्रिकुट पहाड़ी, दुधवा पहाड़ी, राजमहल का पहाड़ी। तो सत्रह का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा मुंगेर बिहार, ठीक है। सत्रह का बिल्कुल हम लोग का क्या हो जाएगा? A number option Munger Bihar, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न चलिए अठारह नंबर में देखिए, दसम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सोनरेखा नदी पर, अबरहा नदी पर, कांची नदी पर, राहु नदी पर। तो हम लोग इसका राइट आंसर हो जाएगा एटीन का बिल्कुल कांची नदी, ठीक है। आप लोग कितने कोई दसम जलप्रपात गए हैं आप लोग कमेंट करके बताइए, कोई गए हैं दसम जलप्रपात, कितने कोई गए हैं आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। सिद्धेश्वर पहाड़ कहाँ स्थित है? देखिए ये सब प्रश्न पूछा गया, ठीक है, और इस टाइप का प्रश्न दे देता है तो बहुत सारे कैंडिडेट नहीं कर पाते, इसलिए डीपली पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। देखिए कोडरमा, मूसाबनी, साहेबगंज, गिरिडीह। तो 19 का जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर यानी कि मूसाबनी। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि मूसाबनी कहाँ पे स्थित है, ठीक है, मूसाबनी कहाँ पे स्थित है वो आप लोग कमेंट करके बताइए। चलिए नेक्स्ट है, देखिए 20 नंबर में दलमा पहाड़ कहाँ स्थित है? पश्चिमी सिंहभूम में, साहेबगंज में, पूर्वी सिंहभूम में या फिर गिरिडीह में। तो 20 का हम लोग का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर हम लोग का सी नंबर यानी कि पूर्वी सिंहभूम जिले में, ठीक है। नेक्स्ट है हम लोग का देखिए 21 नंबर में, 21 नंबर दे देखिए आप लोग क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में किस जनजाति का गांव भुइहरी के नाम से जाना जाता है? कौन सा ऐसा जनजाति है जिनके गांव को भुइहरी के नाम से हम लोग जानते हैं? संथाल जनजाति, उरांव जनजाति, मुंडा जनजाति, कोरवा जनजाति। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर यानी कि उरांव जनजाति। और झारखंड की सबसे शिक्षित जनजाति उरांव जनजाति ही है, ठीक है। और झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति की बात करते हैं तो संथाल जनजाति इसका आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 22 नंबर में देखिए आपका दिया हुआ है उरांव लोगों का धार्मिक प्रधान वो पुजारी कौन होता है? बताइए, उरांव लोगों का धार्मिक प्रधान और पुजारी कौन होता है? मांझी होता है, महतो होता है, पहान होता है या फिर पहाड़ा राजा होता है, कौन होता है वो आप लोग कमेंट करके बताना है। तो ये पहान या पुजार उसको बोला जाता है, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
तेईस नंबर में निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड के साहेबगंज जिले की एक प्रभाग है? बोरैयो, राजमहल, मंदरो, बरहेट। तो हम लोग का तेईस का बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजमहल। ठीक है, राजमहल कहाँ पे स्थित है? साहेबगंज में ही। और झारखंड का एकमात्र जिला साहेबगंज है जिसमें गंगा नदी प्रवेश करती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, देखिए चौबीस नंबर आपका क्या दिया हुआ है, M M J S S A का पूर्ण रूप क्या होगा? मुख्यमंत्री जननी शिशु स्वास्थ्य अभियान, या फिर बी में दिया हुआ मुख्यमंत्री जननी शिशु सुरक्षा अभियान, या फिर सी में दिया हुआ मुख्यमंत्री जननी स्वच्छता सुरक्षा अभियान, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 24 का हम लोग को बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन, यानी कि मुख्यमंत्री जननी शिशु स्वस्थता अभियान। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए डोमन साहू समीर को और किस नाम से हम लोग जानते हैं? संथाली साहित्य के भारतेंदु, लिबिन साहब, हलधर या फिर बाबू। तो 25 का बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि संथाली साहित्य भारतेंदु के नाम से हम लोग जानते हैं। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न और हम लोग बढ़ते हैं 26 नंबर में। देखिए आपका दिया हुआ है फल्गु नदी। ठीक है, फल्गु नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? राजमहल का पहाड़ी, किकट बमागदी, दुधवा पहाड़ी, छोटा नागपुर का उत्तर भाग। तो 26 का बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या? डी नंबर ऑप्शन, यानी कि छोटा नागपुर का उत्तर भाग। चलिए नेक्स्ट है, सकरी नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? उत्तरी छोटा नागपुर का पठार, किकट बमागदी, दुधवा पहाड़ी, राजमहल का पहाड़ी। सत्ताईस का राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी छोटा नागपुर का पठार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए अट्ठाईस में है, झारखंड राज्य के किस जिले में गोवा प्रपात है? झारखंड के किस जिले में गोवा जलप्रपात स्थित है वो आप लोग को बताना है। रांची, चतरा, सिमडेगा, दुमका। तो 28 का राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का चतरा। ठीक है, चतरा से कौन कौन है कमेंट करके बताइए। उनतीस में देखिए आपका दिया हुआ है, कौन सी जनजाति भारत में तीसरी सबसे बड़ी और झारखंड में सबसे बड़ी, अच्छा हाँ, ऐसे जनजाति का नाम बताना है कि भारत में तीसरी स्थान पे है और झारखंड में सबसे बड़ी। असुर, संथाल, उरांव, गोंड। तो झारखंड में सबसे बड़ी बोल दिया तो ये आपका संथाल हो जाएगा। आंख बंद करके आप लोग इसमें टिक लगा दीजिए। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, देखिए तीस नंबर में आपका क्या दिया हुआ है, झारखंड की राजकीय भाषा कौन सा है? हिंदी है, उर्दू है, संथाली है, हो है। तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा तीस का ए नंबर, यानी कि हिंदी, ठीक है। झारखंड के राज्य की भाषा कौन सा है? कम्युनिकेशन लैंग्वेज और हिंदी, राइट। तो आज की हम लोग यहीं पे क्लास समाप्त होती है। उम्मीद करती है सेशन आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो रहा होगा। हेल्पफुल हो रहा होगा तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सके और सभी लोग जान सकेंगे कि किस प्रकार का झारखंड जीके से प्रश्न आता है, नहीं आता है, एक प्रकार का उनको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो आप लोग शेयर कर दीजिएगा और अभी तक Johar Exam को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो बोलेंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी और इसी प्रकार का आप लोगों को कंटेंट आएगा, वीडियो आएगा और झारखंड के गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए से किसी भी प्रकार का नोटिस आता है, सबसे पहले आप लोगों को Johar Exam में बतलाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आप लोग झारखंड उत्पाद या फिर आप लोग झारखंड क्षेत्र कार्यकर्ता दोस्तों आप लोग नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं पेपर टू खोरठा का, ठीक है। तो पेपर टू खोरठा का अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो आप लोग एक नंबर दे रहे हैं, ठीक है, eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। इस नंबर पे आप लोग क्या करना है, वन फोर्टी नाइन पेमेंट करना है, ठीक है, वन फोर्टी नाइन पेमेंट करना है। Then उसके बाद आप लोग स्क्रीनशॉट इसी व्हाट्सएप नंबर पे आप लोगों को भेज देना है और बतला देना है कि सर हमको खोरठा का उत्पाद पुलिस या फिर आप लोग झारखंड क्षेत्र कार्यकर्ता जो भी आप जिसका भी आप लोग तैयारी कर रहे हैं बता दीजिएगा, हमको उसका खोरठा का नोट्स चाहिए। Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग दो मिनट के अंदर में नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। और यहीं से दोस्तों जितने भी आप लोग नोट्स दिया जाएगा यहीं से आप लोग सारा ए टू जेड आप लोग को एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग अगर चाहिए नोट्स चाहिए, ठीक है, तो आप लोग संपर्क कीजिएगा और पेमेंट करके आप लोग बताएं जो प्रोसेस वो कर लीजिएगा, आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। और देखिए आप लोग पेपर टू ही ऐसा सब्जेक्ट है जो आप लोगों को जॉब दिलाएगा, ठीक है, क्योंकि आप इसमें हंड्रेड में हंड्रेड ला सकते हैं। अगर उधर आप लोग एवरेज भी रहते हैं तो ये आप लोग का मेकअप कर लेगा, ठीक है, इसलिए आप लोग इसमें ध्यान देना है। तो अभी हम लोग पास फ़िलहाल खोरठा का है, है ना, और हम लोग का पेपर वन का है, ठीक है। बाद बाकी जितने भी सब्जेक्ट है सभी का बन रहा है, ठीक है। तो अभी आप लोगों को चाहिए तो आप लोगों को पेमेंट कीजिए, स्क्रीनशॉट भेजिए, आप लोगों को नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। और फिर से बोल रहे हैं आप लोग सारा प्रश्न आप लोग यहीं से देखने को मिलेगा, इससे बाहर आप लोग को एक भी नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि और जो भी आप लोग सिलेबस दिया हो सारा सिलेबस आपका रहेगा एंड उसका जो भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यू बन सकता है वो आप लोगों को हम बना के आ, दिए हैं, ठीक है। तो ये आप लोग का एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जोहार।